तो दोस्तों, आज मैं इसी साल रिलीज हुई horror thriller film wrong turn की स्टोरी को एक्सप्लेन करूंगा, जो कि Wrong turn फिल्म सीरीज की सेवंथ फिल्म है। इस फिल्म की आईएमडीबी रेटिंग है 5.4 स्टार्स आउट ऑफ 10 और इसके डायरेक्टर हैं माइक नेल्सन एंड राइटर हैं एलन मैकेलरॉय। और बाकी इंटरेस्टिंग चीजें मैं आपको वीडियो के एंड में बताऊंगा, तो चलिए अब बिना किसी देरी के चलते हैं सीधा वीडियो की तरफ। फिल्म की शुरुआत स्कॉट शॉ नाम के एक आदमी के साथ में होती है, जो कि अपनी बेटी जेन को ढूंढते हुए एक स्मॉल टूरिस्ट टाउन पर आया था। जेन और उसके पांच और दोस्त पिछले छह हफ्ते से मिसिंग थे। उनकी लास्ट लोकेशन यहीं पर थी। ये लोग Appalachian Trail में हाइकिंग करने गए थे। आप लोगों को मैं बता दूं कि Appalachian Trail या फिर एटी एक हाइकिंग वे है जो कि 3500 किलोमीटर लंबा है। ये एपलाचियन माउंटेन्स को कवर करता है और जंगल से भरे इन पहाड़ों पर हाइकिंग करने के लिए दुनिया भर से लोग यहाँ पर आते हैं। यहाँ पर स्कॉट पुलिस को कंप्लेंट करता है, बट पुलिस चीफ केस को सीरियसली नहीं लेता। वो यहाँ के लोकल होटल ओनर से भी बात करता है जिसमें ये फ्रेंड्स रुके थे, बट उस ओनर लेडी से भी बात करने के बाद भी स्कॉट को कोई हेल्प नहीं मिलती। बाद में वो लोकल बार में इंक्वायरी करता है जहाँ पर नेट रोड्स नाम का एक गाइड ये कहता है कि वो यहाँ पर आए थे, सबके सब अकड़ू थे। वो लोग एटी पर हाइकिंग करने के लिए गए थे बट वापस नहीं आए एंड वहां पर जो कोई भी ट्रेल को छोड़कर घूमने जाता है वो वापस नहीं आता। वहां का नेचर काफी ज्यादा ब्रूटल है। स्कॉट फिर भी वहां पर जाने का डिसाइड करता है एज वहां पर उसकी बेटी जेन थी। अब कहानी छह हफ्ते पहले शुरू होती है जहां पर Jen and Darius, Adam and Mia, Louis and Gary नाम के छह दोस्त वर्जीनिया स्टेट के एक स्मॉल टाउन के अंदर आते हैं। ये लोग सेम होटल में चेक इन करते हैं एंड ओनर जेन को ये वार्न करती है कि सिर्फ हाइकिंग वे पर ही हाइक करना, एज नेचर वहां पर कभी कभी बहुत ही ज्यादा डेंजरस हो सकता है। लेटर ऑन ये लोग बार में ड्रिंक करने लगते हैं और यहाँ पर सेम गाइड यानी कि नेट इनको अपनी गाइडिंग सर्विस ऑफर करता है, बट ये लोग उससे रूड वे में पेश आते हैं। लेटर ऑन इनकी कार को एक आदमी चेक कर रहा था जिस पर एडम गुस्से से बात करके उसको गाली देता है और उस पर एक एम्प्टी बॉटल भी फेंक देता है। उस रात जेन अपने डैड को फोन करके अपनी लोकेशन भी बता देती है और इसी कारण से स्कॉट यहाँ पर प्रेजेंट में आया था। खैर अगली मॉर्निंग जॉग करते टाइम जेन दो लोकल यानी कि एडिथ एंड रूथी से मिलती है, जहां पर Edith locally made wrist bands को बना रही थी और बेच रही थी। जेन यहाँ पर अच्छे दिल की इंसान थी जिसके चलते वो एक बैंड को खरीद लेती है। लेटर ऑन सभी Friends hiking करने जाते हैं और नेचर को एंजॉय करते हैं। अब कुछ ही टाइम के बाद में डैरियस ये कहता है कि जंगल में पास में ही एक सिविल वॉर एरा का मॉन्यूमेंट है जहां पर जाकर हमको उसको देखना चाहिए। बाकी सब एग्री हो जाते हैं लेकिन जेन श्योर नहीं थी, वो ट्रेल से भटकना नहीं चाहती थी, बट अपने बॉयफ्रेंड डैरियस के प्रेशर में आकर वो मान जाती है। ये लोग यहाँ पर एक गलत टर्न ले लेते हैं जो कि Wrong turn साबित होता है, जो कि इस फिल्म का टाइटल है। अब ये लोग इस पहाड़ी के स्लोप में हाइक करते करते जा रहे थे कि तभी पेड़ का एक लट्ठा यानी कि एक लॉग ऊपर से फुल स्पीड में इनकी ओर आकर गिरने लगता है। सभी लोग इसे देखकर भागते हैं बट स्लोप स्टीप होने के कारण से एक एक करके गिर जाते हैं। सभी लोगों को यहाँ पर चोट आती है लेकिन गैरी की वहां पर मौत हो जाती है क्योंकि वो लट्ठा फुल मोमेंटम से आकर सीधा उसकी बॉडी को क्रश कर देता है।
उसका बॉयफ्रेंड लुइस ये देखकर बहुत ही ज्यादा शॉक्ड हो जाता है और वो रोने लगता है। वो इसकी गलती डेरियस पर डालता है। अब सभी लोग दुखी थे और ट्रेल की तरफ वापस लौटकर हेल्प लाने का डिसाइड करते हैं। वो पूरा दिन चलकर भी ट्रेल को नहीं ढूंढ पाते, यानी कि वो खो गए थे। रात होती है एंड बारिश भी होने लगती है, जिस कारण से ये जंगल में ही टेंट लगाकर कैंप करने लगते हैं। आधी रात को जैन बिजली कड़कने की आवाज से उठती है, जहां पर उसे एक ब्लैक साया दिखाई देता है और अगली सुबह इनको ये पता लगता है कि ये ग्रेव यार्ड में सो रहे थे। वहां पर एक डिक्लेरेशन बोर्ड भी था जिसकी डेट थी नवंबर 24, 1859। नीचे टाउन में रह रही कुछ फैमिलीज ने अपनी प्रतिज्ञा द Foundation नामक एक कल्ट को दे दी थी। ये उस टाइम की बात है जब नॉर्थ एंड साउथ के स्टेट्स में वॉर होना पक्का था। इससे बचने के लिए कुछ फैमिलीज यहाँ पर जंगल में आकर रहने लगी थीं। अब यहाँ पर हुआ ये था कि इन सबके मोबाइल फोन्स चोरी हो गए थे एंड मिया भी मिसिंग थी। एडम पैनिक में अपनी गर्लफ्रेंड को ढूंढने जाता है, जहां पर उसे रूथी दिखाई देती है, यानी कि वही लोकल जो इनको पहले मिली थी। रूथी उसे देखते ही भागने लगती है एज एडम उसके पीछे भागता है, लेकिन उसका पैर एक ट्रैप चेन में फंस जाता है जो कि एडम को खींचकर एक ट्रैप होल में गिरा देता है। बाकी सभी फ्रेंड्स इस चीज को हॉरर में देखते रहते हैं बट कुछ भी नहीं कर पाते, एज वो पिट काफी ज्यादा गहरी थी। जेन ये कहती है कि कोई हमें हंट कर रहा है, इसलिए फौरन हमें यहाँ से निकलकर हेल्प लानी होगी। वो डेरियस एंड लुइस आगे बढ़ते हैं, जहां पर इन्हें एक वीरान शेड दिखता है। वहां पर कई सारे हाइकर्स के फोन, ड्रेस, वेपन्स एंड बाकी सामान था, यानी कि जो लोग इन्हें हंट कर रहे थे उनका ये वेस्ट बिन था। लेटर ऑन ये दो मास्क पहने हुए आदमियों को देखते हैं जो कि एडम को उठाकर ले जा रहे थे। ये लोग वहां पर पड़े हुए वेपन्स को लेकर उन पर हमला करने जाते हैं। वो दो मास्क पहने हुए आदमी दिखने में काफी क्रीपी लग रहे थे और यहाँ पर एक और खास बात थी कि वो किसी अनजान लैंग्वेज में बात कर रहे थे जो कि इनको समझ में नहीं आती। इसी बीच एडम को होश आ जाता है और वो पैनिक में वहां पर पड़ी हुई एक लकड़ी के लट्ठे से उस मास्क पहने हुए आदमी पर हमला करता है। वो उसके सर को फोड़कर उसको मार डालता है, जैसे कि वो कोई वाटरमेलन हो। अब इस भयानक नजारे को देखकर वो मास्क पहना हुआ दूसरा आदमी वहां से भाग जाता है। अब मिया वहां पर डरते हुए भागकर आती है। वो यहाँ पर मॉर्निंग ड्यूटीज यानी कि नेचर्स कॉल के लिए गई थी कि तभी उसे ये दो मास्क पहने हुए आदमी दिखे, इसलिए वो वहां पर डरकर छुप गई थी। अब यहाँ पर जेन को एडम का ऐसा बिना वजह मर्डर करना अच्छा नहीं लगता, बट एडम इस चीज को जस्टिफाई कर देता है। ये लोग वापस ट्रेल को ढूंढने लगते हैं, बट मास्क पहने हुए कई सारे आदमी इनको एक एक कर कर पकड़ने लगते हैं। उन्होंने जंगल के अंदर कई सारे ट्रैप्स बिछाए हुए थे, जिसमें से एक में मिया गिर जाती है। उस पिट के अंदर नुकीले स्पाइक्स पर वो गिरती है, जिससे कि वो मरने लगती है। एडम उसे देखकर हेल्प करने के बजाय वहां से भाग जाता है। हम्म मरने से पहले का ही प्यार था। खैर अब इन सबको वो मास्क पहने हुए आदमी पकड़ लेते हैं, which was very sad. Next हम जैन को एक पिट के अंदर देखते हैं, जहां पर एडिथ उसे फूड एंड वाटर देती है और लेटर ऑन उसे और उसके बाकी फ्रेंड्स को अपने विलेज की तरफ वो ले जाते हैं। ये लोग Foundation के कल्ट को बिलोंग करते थे जो कि 1859 से इसी जंगल में रहते थे। वो बाहरी दुनिया से कांटेक्ट नहीं रखते थे एंड बाहर के लोग यदि यहाँ पर आए तो वो उनको छोड़ते नहीं थे। ये जंगल इनका घर था। इन्होंने विलेज के अंदर एक कोर्ट भी बना रखा था जहाँ पर इनका ट्रायल होता है। विलेज का हेड होता है वैनेबल, जो कि एक जज था। वो इन पर उस मास्क पहने हुए आदमी यानी कि जिसका नाम सैमुअल होता है उसके मर्डर का आरोप लगाता है। यहाँ पर एक आदमी हॉब्स ये कहता है कि मैं इन लोगों को टाउन से ही फॉलो कर रहा हूँ, ये बिल्कुल भी सिविलाइज्ड लोग नहीं हैं। इस आदमी ने मुझ पर बॉटल भी फेंकी थी और मुझको गालियां भी दी थी। यानी कि एडम ने कार के पास जिस आदमी को देखा था वो यही था। सैमुअल का भाई मॉर्गन जो मरते टाइम उसके साथ में था, यानी कि वो दूसरा मास्क पहना हुआ आदमी जो भाग गया था, वो डिटेल में एक्सप्लेन करते हुए एडम की ओर इशारा कर देता है। वैनेबल इनके सामने लाश को रखकर ये पूछता है कि क्या ये सही है और वो सिर्फ जेन को ही बोलने देता है। डैम you वेनेबल। यहाँ पर जेन काफी ज्यादा डरी हुई थी तो वो झूठ बोल देती है कि एडम ने उसको नहीं मारा, बट उसी के पीछे रूथी खड़ी हुई थी जो कि ये बोलती है कि उसने ये सब देखा है और एडम की ओर वो इशारा कर देती है। एडम इन सबसे पैनिक में आकर रूथी को पकड़कर उसे मारने की धमकी देता है। उन सबको वहां से जाने देने के लिए भी बोलता है, but it was too late. Ruthie अपने आप को बचाकर एडम को पकड़वा देती है। अब वैनेबल एडम को डेथ सेंटेंस देता है एंड बाकी लोगों को ये झूठ बोलने के लिए डार्कनेस में डालने के लिए बोलता है, यानी कि बेसिकली ये इन लोगों को अंधा कर कर जेल में डालने वाले थे। अब अगले ही सीन में वैनेबल एडम को उसी तरह मारता है जैसे कि उसने सैमुअल को मारा था। लुइस इस चीज को देखकर भागने की कोशिश करता है बट Foundation के लोग उसको अंधा बना देते हैं। अब जेन यहाँ पर एक फाइनल कोशिश के तहत एक ऑफर प्रपोज करती है। वो और डेरियस यहीं पर लाइफ लॉन्ग रहेंगे एंड Foundation की मदद करेंगे। जेन ये बोलती है कि Darius renewable energy, community development and sustainable energy field में था, जो कि इस टाइनी कम्युनिटी को यूजफुल बना सकता है। और जेन यहाँ पर अपने आप को एक बेबी मेकिंग बॉडी की तरह पेश करती है, क्योंकि उसने ये बात जान ली थी कि वैनेबल उसकी तरफ अट्रैक्टेड है। लेकिन वैनेबल यहाँ पर एक ही कंडीशन पर बात मानता है कि यदि वो यहाँ से भागने की कोशिश करेंगे तो वो उन्हें जान से मार देंगे। अब इनको वो Foundation की सिटीजनशिप दे देते हैं। वैनेबल जेन को एज अ वाइफ एक्सेप्ट कर लेता है, एज उसकी खुद की वाइफ कई साल पहले मर गई थी एंड you know needs तो होती ही हैं। जेन भी इस चीज को एक्सेप्ट करके उसके साथ में इंटीमेट होने लगती है। अब कहानी फिर से प्रेजेंट में स्टार्ट होती है, जहां पर स्कॉट जेन को ढूंढते हुए हाइकिंग पर जाने वाला था। होटल ओनर फाइनली उसे Foundation की सच्चाई बताते हुए ये कहती है कि तुम्हारी बेटी शायद मर चुकी है, यदि तुम वहां पर गए तो तुम भी मारे जाओगे। वो हमको परेशान नहीं करते एंड हम उनको। लेटर ऑन नेट एंड उसके फ्रेंड स्कॉट को पीट कर उसे टाउन को छोड़कर जाने के लिए कहते हैं। पुलिस चीफ भी इन सभी चीजों में मिला हुआ था और वो इस पिटाई को देखकर अनदेखा कर देता है। टाउन के लोग किसी भी हालत में स्कॉट को भगाना चाहते थे बट स्कॉट नहीं मानता एंड अगली ही सुबह वो अकेले ही हाइकिंग पर चला जाता है।
फाइनली होटल ओनर उसके साथ में अपने नेफ्यू एड एंड उसके फ्रेंड कूपर को भी भेजती है एज अ गाइड। एड ये कहता है कि जंगल के अंदर कई सारे ट्रैप्स हैं एंड उनसे हमको बचना होगा, लेकिन तभी कूपर ऐसे ही एक पिट में गिर जाता है जिसे बचाने के चक्कर में एड का पैर ट्रैप से लगता है एंड उस पर नुकीले स्पाइक्स गिर जाते हैं एंड यहाँ पर एड और कूपर दोनों ही मारे जाते हैं। अब स्कॉट अकेले ही हाइकिंग करता है एंड कुछ ही टाइम बाद पकड़ा जाता है। उसको अब FOUNDATION में लाया जाता है जहां पर जेन उसके साथ आने पर मना कर देती है। वेनेबल उसको ट्रेस पासिंग करने के लिए डार्कनेस की सजा देता है, यानी कि वही अंधा करके जेल में डालने वाली बात। बट आधी रात को जेन चुपके से स्कॉट के पास में आकर उसको बचाने लगती है। वो डेरियस को भी आने के लिए कहती है बट वो मना कर देता है। रूथी जेन एंड स्कॉट को भागते हुए देखती है बट वो उनकी हेल्प करती है, यानी कि वो भी यहाँ पर रहना नहीं चाहती थी। अब ट्रायल रूम के अंदर छुपे हुए एक सीक्रेट वे को वो दिखाती है जो कि बेसिकली डार्क वे था, जिसके अंदर FOUNDATION ने कई सारे लोगों को अंधा करके कैद कर दिया था। वो ज़ॉम्बीज की तरह ही वहां पर जी रहे थे। अब वहां पर लुइस भी था जिसको जेन मर्सी किल देती है, यानी कि उसको उसके दर्द से आजाद कर देती है। बाद में वहां पर सबसे पहले उन पर एडिथ हमला करती है एंड लेटर ऑन हॉब्स भी अटैक करता है। वो दोनों को ही मार देती है। अब वो और स्कॉट जंगल से भागकर ट्रेल वे तक आते हैं जहां पर नेट अपने गन एंड फ्रेंड्स के साथ में खड़ा हुआ था। नेट यहाँ पर स्कॉट से ये कहता है कि मेरा भांजा इसी वुड्स में छह साल पहले गुम हो गया था और मैंने तुम पर इसलिए ही हमला किया ताकि तुम्हारे साथ भी सेम चीज ना हो। ये लोग किसी को भी नहीं छोड़ते। तभी FOUNDATION के कई सारे लोग इन पर हमला करने आते हैं जिन्हें नेट गोलियों से उड़ा देता है। वो स्कॉट एंड जेन की जान बचाकर उनको टाउन में लाता है। अब यहाँ पर कुछ महीने बीत जाते हैं और वेनेबल एंड रूथी जेन के घर आते हैं। वो जेन की स्टेप मदर को झूठ बोलता है कि वो उनके नए पड़ोसी हैं एंड वो बिजनेस के सिलसिले में यहाँ पर आए हैं। अब जेन जब जॉब से घर आती है तो वो वेनेबल को देखकर शॉक में आ जाती है। वो अब उसके बच्चे से प्रेग्नेंट थी जिसे वो भी नोटिस करता है। जेन यहाँ पर स्मार्टली अपनी स्टेप मॉम एंड ब्रदर्स को दूसरे रूम में भेज देती है एज स्कॉट के बिजनेस को वही हैंडल कर रही थी। वो वेनेबल से डील करती है कि यदि वो उसकी फैमिली को छोड़ देगा तो वो उसके साथ चलेगी और वेनेबल इस चीज से ऑब्वियसली मान जाता है। वो तीनों ही वैन में बैठकर जाने लगते हैं जहां पर कल्ट के और भी मेंबर्स थे। कुछ ही देर के बाद में वैन का एक्सीडेंट हो जाता है और जेन वेनेबल एंड उसके विलेजर्स यानी कि उस कल्ट के लोगों को मार डालती है। अब एंड में वो एंड रूथी हाथ पकड़कर घर की तरफ वापस आने लगते हैं और वो ये फिल्म यहीं पर खत्म हो जाती है। तो दोस्तों ये थी नई फिल्म Wrong turn 2021 की कहानी। अब यहाँ पर इस फिल्म के अंदर पहली फिल्म्स की तरह कैनिबलिस्टिक ज़ॉम्बीज का रोल बिल्कुल भी मेन नहीं है। यहाँ पर वो सिर्फ एक सब प्लॉट की तरह है। ये बेसिकली एक स्लैशर कम थ्रिलर फिल्म है। स्टोरी काफी ज्यादा सिंपल है। ये Wrong turn series के कॉन्सेप्ट से एकदम उल्टा है। फिल्म का कॉस्ट्यूम डिजाइन, सेट लोकेशन और एक्टिंग मुझे अच्छी लगी। एंड टू बी ऑनेस्ट ये एक फ्रेश लुक था Wrong turn movies का, क्योंकि मैं काफी ज्यादा बोर हो गया था वही कैनिबलिस्टिक वाली चीजें देखकर। और इसी कारण से यहाँ पर इसकी रेटिंग स्टार्टिंग में सेवन थी एंड वो घटकर अब 5.4 आ गई है, क्योंकि ऑब्वियसली यहाँ पर मिक्स रिव्यूज हैं।
तो यहाँ पर सबकी अपनी अपनी ओपिनियन है और मेरे हिसाब से मुझे ये फिल्म अच्छी लगी। फिल्म एंड तक आपको सस्पेंस में रखती है और जब क्रेडिट्स रोल होते हैं तब क्लाइमेक्स दिखता है जो कि काइंड ऑफ कूल है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको ये बैक टू बैक वीडियोस पसंद आ रही होंगी एंड मैं कोशिश करूंगा कि इस पेस को मेंटेन कर पाऊँ और बहुत ही ज़्यादा वीडियोस और बहुत अच्छा अच्छा कॉन्टेंट आपके लिए ला सकूँ। चैनल पर नए हैं तो इसी बात पर एक सब्सक्राइब तो बनता है। वीडियो को लाइक कर देना और कमेंट कर कर ज़रूर जाना कि आपको ये कंटिन्यूअस वीडियोस पसंद आ रही हैं या फिर नहीं। तो मैं आप सबसे मिलता हूँ अगली वीडियो के साथ में, तब तक के लिए।